त्रे हाई फ्रेंज वेलकम टू माही एंड मानी शो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए एक मोरणफुल एक्टिंग लेके आए हैं जिसमें लास्ट में एक सीच तो चलिए देखते हैं बच्चों मैं ऑफिस जा रहे हूँ अब मुझे पता चला है कि कल से तुम लोगों के एक्जाम स्टाट है हैना तुम्हारी सब कुछ तो होई गया है लेकिन रिवीजन अच्छे से करने के लिए बुक रीडिंग करो और मैं आऊंगी तो मैं उसमें से कॉस्च्चन कुछली ओके दिव्यांच ओके शानवी ओके और मैं जिन का ख्याल रचेगा कुछ पढ़ें तो दाटेगा बहुत तेज़का इंको क्लीके मैं चलती हूँ और मम्मी गई अपकुछ देख लेता हूँ मम्मी गई आप टीवी देख लेता हूँ जिवेश आप तो थोड़ा मम्मी ने हम वक देया आप तो पढ़ लो नहीं मैं बाद में पढ़गा अरे चीवी चे बोलोगे तो जिवेश रेता तुमारे एकजान आने वाले तुमारे मम्मी ने हम वक दिया वो करो ना नहीं दादी मैं मुबाई लेता हूँ मैं सोने जा रही हूँ अरे मुबाई जीवी बोलोगे अब थोड़ा लाप्टॉप देख लेता हूँ अरे मुबाई देख रहे हूँ तुमारी मम्मी ने हम वक दिया था हूँ करो अभी मम्मी का आने का समय हूँ गया है मम्मी अलवाणी है तुमारी मम्मी अलवाणी हूँ वेरी गुड दोनों बहुत अच्वा मार्जी आख में भी अच्छा किया यह दोनों पड़ रहे हैं मम्मी मेरा रिपोर्ट कार्ड वाँ 90% वाँ मेरी बच्ची कितनी अच्छी है पड़ाई में दिव्यांच अपना दिखाओ सिफ 10% मार्क्स यह कैसे हो गया मैं तो रोज देखते थी यह भी पड़ते थी आप भी पड़ते थे मम्मी मेरे आख दर्द हो रही है क्या हुआ ओ यह तो बहुत ज़दा लाल हो गया चला रखते भी पास्ट जाए अचली इसके आख में बहुत तेसका दर्द हो रहा है प्लीज चेक करें न क्या हुआ इसको यह बहुत ज्यादा मोबाईल और टीवी देख रहा होगा इसको चेश्मा लगेगा आपके ठीक यह लगा दीजिए आपके जाने के बाद तीवी मुबाईल और और कम्प्यूटर लेखता था बहुत अच्छा गड़ते थे आप तो इसे में आपके इतने कम मांग साने टेस्क में अगली बास जूट बोलो ले मुच्छे दोस्तों इस कहानी से हमें ये मॉरल मिलता है कि हमें कभी भी अपने पैरेंट से जूटने बोला चाहिए दूसरा कि हमें कभी भी एलेक्ट्राणिक ग्याजिट्स का यूज नहीं करना चाहिए यह में कि हम थोड़ा सा भी ना देखे हमें थोड़ा इंटर्टेन्वेंट ले देखना चाहिए लेगन एक पार इतना ही नहीं कि जितना हमारी आखे खराब हो जाए में करें थे खराब हमने है और शु